मामी सुनीता के जीते जी Govinda और उनके भांजे Krushna के रिश्ते कभी ठीक नहीं होंगे, यह ऐलान कर दिया है Sunita ने। आपको बता दें कि कपिल शर्मा के शो में जब से ये दोनों आए हैं उससे पहले ही Krushna ने मीडिया में इंटरव्यू देके कह दिया कि मैं जाऊंगा ही नहीं, क्योंकि शायद दोनों ही पार्टीज ये चाहते हैं कि हम स्टेज पर नहीं रहें। ऐसे में Sunita ने एक एक्सप्लोजिव इंटरव्यू दिया है। Krushna पर जबरदस्त भड़की है Sunita, जो कि Govinda की वाइफ है, और उन्होंने क्लियरली इस इंटरव्यू में कह दिया है कि जब तक मैं जिंदा हूं तब तक तो इन दोनों का रिश्ता बन ही नहीं सकता है, किसी रिकंसिलिएशन की सिचुएशन ही नहीं है। इतना ही नहीं, Sunita ने तो Krushna के लिए ये भी कह दिया कि पाल पोस कर हमने बड़ा किया है, अब क्या सर पर चढ़ेगा, बदतमीजी करेगा। Sunita ने यह भी बताया कि हमने उन्हें पाल पोस कर बड़ा किया है, अपने घर में रखा है, कभी उन्हें अकेला नहीं छोड़ा। क्या होता अगर मेरी सास के मरने के बाद मैं उनको घर से निकलने के लिए कह देती। आगे Sunita कहती है, जिन्होंने उसे पाल पोस कर बड़ा किया है उन्हीं के साथ बदतमीजी करेगा। Sunita ने कहा, मैं जिंदगी में Krushna का चेहरा नहीं देखना चाहती हूँ और हमारे बीच जो इश्यूज है वो कभी भी रिसॉल्व होंगे ही नहीं। हम अब हमेशा हमेशा के लिए अलग हैं, मेरे जीते जी ये रिश्ता वापस नहीं बनेगा। तो कड़क भाषा में इस बार Sunita ने क्लियरली कह दिया है। आपको बता दें कि Sunita ने यह भी कहा कि हर एपिसोड में जब Govinda नहीं भी होता है तो भी Krushna Govinda का जिक्र करता है। क्या Govinda का नाम लिए बिना Krushna की कॉमेडी नहीं हो रही है? क्या Krushna में उतना भी टैलेंट नहीं कि मामा का नाम बिना इस्तेमाल किए कॉमेडी कर ले और अपने दम पर शो चला ले? कुछ इस तरीके से आज Sunita भड़कती नजर आई है Krushna पर। आपको बता दें कि Krushna और Govinda के बीच रिश्ते पिछले कुछ समय से खराब चल रहे हैं। कहा जाता है कि कश्मीरा के एक ट्वीट के कारण ये रिश्ते खराब हुए थे और तब से मामा भांजे के बीच ऐसी लड़ाई हो गई है जिसमें अब Sunita ने कह दिया है कि मेरे जीते जी ये दोनों एक नहीं होंगे।